दोस्तों, ये बरबट्टी के प्लांट है। देखिए, मैंने इसको डिस्पोजल ग्लास में लगाया था और ये बड़ा बड़ा हो गया है। तो इसको मैंने कैसे लगाया था, ये तो वीडियो मैंने आप लोग के साथ शेयर की थी। उसी तरह भिंडी भी लगाई थी। तो कुछ भिंडी को मैंने डायरेक्ट भी लगा दिया था, वो भिंडी भी देखिए निकल आई है। और कुछ को सीडलिंग की थी ये डिस्पोजल ग्लास में, तो वो भी देखिए बड़े बड़े हो गए हैं। इसको अब Reppoting करने का समय आ गया। अगर Reppoting नहीं करेंगे तो ये प्लांट ख़राब हो जाएगा, क्योंकि एक ही में दो तीन प्लांट मैंने सीड्स डाल दिए थे तो वो जर्मिनेट हो गए हैं अच्छे से। तो इसको मैं कैसे Reppoting करूँगी बरबट्टी के प्लांट को और भिंडी के प्लांट्स को, बड़े बड़े हो गए हैं। तो किस साइज़ के गमले लिए हैं, किस साइज़ के मैंने आ, मिट्टी कैसे बनाई है, सारी डिटेल मैं वीडियो में शेयर करूँगी। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में मस्त और व्यस्त भी होंगे। तो अपने चैनल GRIHA VATIKA में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये जो बरबट्टी के प्लांट है, इसको मैंने सीड कैसे तैयार किया था और ये भिंडी के जो है सीड्स यहाँ पर लगाया था, दोनों मैंने कैसे लगाया था सारी डिटेल दिखाऊंगी। और उसके लिए मैंने मिट्टी देखिए यहाँ पर बना के एक टब में भर लिया है, इसमें मैं बरबट्टी लगाऊंगी और उसके लिए मिट्टी मैंने कैसे बनाई वो भी दिखाऊंगी। और ये जो मेरा टब है देखिए चौबीस बाई पंद्रह बाई चौबीस के हैं, यानी चौबीस इसकी चौड़ाई है और पंद्रह इसकी हाइट है। तो बड़ा सा टब है, इसमें चार तीन चार इसके सीड जो प्लांट्स हैं वो लगाऊंगी, क्योंकि चौड़ाई ज़्यादा है तो इसको फैलने का भी ज़्यादा जगह मिलेगा। तो सबसे पहले दोस्तों थोड़ी सी झलकियाँ मैं दिखा देती हूँ कि ये सीडलिंग मैंने कैसे की थी। तो यहाँ पर देखिए ये जो बरबट्टी के सीड्स मैंने लिए हैं, ये पानी में चौबीस घंटे फुला के फिर बारह घंटे मैंने इसको आ, आ, छोड़ दिया था ताकि इसमें से अंकुरित हो जाए। अंकुरित सीड को, को जर्मिनेट होने में बहुत समय नहीं लगता है, बस दो दिन में जर्मिनेट हो जाते हैं और उसकी ग्रोथ बहुत तेज़ी से होती है। तो इसी तरह मैं भिंडी के भी सीड्स लगाई थी दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर बरबट्टी के सीड्स मैंने लगा दिए हैं और इसमें पानी डाल दिया है। तो इस तरह से सीड्स जब लगाएंगे पानी में चौबीस घंटे डाल के फूलने के लिए डाल देंगे और फिर उसको फिर बारह या तेरह घंटे के बाद उसको अगर हम अंकुरित होने के लिए छोड़ देंगे तो वो जो प्लांट बनेगा वो बहुत तेज़ी से ग्रो होगा और बहुत जल्दी जर्मिनेट भी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए भिंडी के सीड्स भी हैं और यहीं पर मैंने रख दिया है इसको छाँव में। अब ये दो दिन में निकल आएगा। तो इस तरह से ये सीड्स मैंने तैयार किए हैं और ये प्लांट बन गया है। तो चलिए अब इसको Reppoting करती हूँ। देखिए इसमें कितने अच्छे से रूट्स भी बन गए हैं। तो Reppoting करने के लिए दोस्तों सबसे पहले इसकी मिट्टी को तैयार कर लेते हैं, इसकी कैसी मिट्टी चाहिए। तो ये देखिए ये मैंने टब लिया है और टब में देखिए पूरा मेरा आधा से ऊपर ये जो वेस्ट है वो भरा हुआ है, यानी जो गार्डन की जो जितने भी पत्तियां होती है पौधों की, प्लांट्स की, वो सारे मैंने डाल दिया है। सब्जियां भी कुछ निकली थी तो उनके भी जो पौधे विंटर सीजन की जो सब्जियां होती है उनके भी पौधे निकाल के इसमें डाल दिए। मैं कुछ भी फेंकती नहीं हूँ। और ये जो मिट्टी मैंने लिया है दोस्तों, इसमें एक भाग मिट्टी है, एक भाग इसमें गोबर की खाद है और एक भाग इसमें कोकोपीट है, थोड़ी सी बर्मी कंपोस्ट है और ऊपर से मैं नीम खली मेरे पास नहीं था तो ये मैंने फंगीसाइड डाल दिया है। तो इस तरह से मैंने मिट्टी तैयार की है। सब्जियों की मिट्टी के लिए दोस्तों इसमें गोबर की खाद ज़्यादा मात्रा में पड़ता है या फिर वर्मी कंपोस्ट। तो इसी तरह मैंने मिट्टी बनाया है और कोकोपीट भी डाली है। देखिए आधे टब तो मैंने भर दिया है वेस्ट से ही, जो किचन के वेस्ट होते हैं या फिर हमारे छत पर जो जितने भी पत्तियाँ होती है उस तरह से भर के मैंने इसमें मिट्टी भर दिया है और ये पूरा भर गया है। तो इससे फ़ायदा होता है कि नीचे जो हमारा पत्तियाँ हैं, जो भी कम कंपोस्ट वगैरह है वो डिकम्पोस्ट होता रहता है ऊपर से पानी डालने के बाद, और हमारे पौधों की ग्रोथ भी तेज़ी से होती है और मिट्टी भी बहुत कम लगती है। तो इस तरह से मिट्टी तैयार करते हैं दोस्तों।
अब चलिए बरबट्टी के जो पौधे लगाए हैं वो वो निकाल लेती हूँ।
अब चलिए दोस्तों, बरबट्टी के जो मैंने पौधे लगाए हैं यानी सीडलिंग की है उसको लगाती हूँ।
तो बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं क्योंकि कोकोपीट में मैंने इसके सीडलिंग की थी।
तो देखिए यहाँ पर कोकोपीट में मैंने लगाया था और ये बहुत अच्छे से इसके रूट्स बन गए हैं।
तो देखिए ये पूरा जो कोकोपीट है इसमें बहुत अच्छे से रूट हो गई है और इसको मैं, इसको कोकोपीट के साथ ही मैं इसमें लगा देती हूँ।
तो ये डायरेक्ट ही मैं लगा दे रही हूँ, कोकोपीट को निकाल नहीं रही हूँ। इससे अच्छा होता है कि इसके रूट बहुत जल्दी डेवलप होंगे और ये पौधा तेज़ी से ग्रोथ करेगा।
तो कोकोपीट में जब लगाते हैं तो बीज भी बहुत जल्दी निकल आते हैं और
तो यहाँ पर जितने भी इसमें तीन प्लांट्स मैं लगाऊँगी और तीनों कोकोपीट में ही लगाए हैं देखिए। और ये तीनों तीन ही प्लांट्स में बहुत अच्छे से बढ़ेंगे क्योंकि चौड़ाई इसकी ज़्यादा है। तो तीनों प्लांट्स को मैंने थोड़ी थोड़ी दूरी पर ये देखिए लगा दिया है। और इसके बाद से मैं इसमें पानी डाल दूँगी। पानी डालने के बाद थोड़ी ठंडी जगह रखूँगी दो तीन दिन तक, ताकि इसको डायरेक्ट सनलाइट ना मिले। और यहाँ पर जो भिंडी के सीडलिंग मैंने की थी वो भी अच्छे से ग्रो है। उसकी भी मिट्टी मैंने उसी तरह बनाई है जिस तरह की बरबट्टी के पौधे में मैंने लगाया था। तो इसकी भी सीडलिंग जो पौधे तैयार हो गए हैं, इसमें इसको भी मैंने कोकोपीट में ही लगाया था देखिए। और कोकोपीट में लगाने से प्लांट्स जल्दी निकल आते हैं जो बीज होते हैं। और क्योंकि मॉइस्चर बना रहता है उसकी मिट्टी में, तो इसमें दो तीन प्लांट्स मैंने एक ही में लगा दिया है। तो तीनों को डिवाइड करके यानी अलग अलग करके मैं लगा रही हूँ। तो ये जो ग्रो बैग है मेरा बहुत चौड़ाई है इसकी, कम से कम ये भी चौबीस इंच का ही है। तो इसमें चार या पाँच मैं पौधे लगाऊँगी एक बीच में और चार चारों तरफ। तो ये देखिए कितने अच्छे से इसके रूट निकल आए हैं। तो सबको अलग अलग निकालती हूँ। डायरेक्ट लगाना सही रहता है, इस तरह के सीडलिंग करने से थोड़े पौधे मरने का चांस रहता है। लेकिन देखिए मैं लगा रही हूँ, ये मेरा एक भी पौधा नहीं मरेगा क्योंकि इसको ठंडी जगह रख दूँगी। तो ये देखिए पाँच मैंने इसमें लगा दिए हैं और भी बहुत सारे बचे हैं, ये डायरेक्ट लगा हुआ है। अब इसमें इन दोनों में पानी पटा देते हैं, डाल देते हैं। तो पानी को दोस्तों डायरेक्ट जहाँ पर पौधे लगाए हैं वहाँ पर पानी डायरेक्ट नहीं डालेंगे, नहीं तो जो प्लांट्स हैं ना वो निकल के ऊपर आ जाएंगे। तो या तो आप झरने से दीजिए या फिर साइड से किनारे किनारे इसको पानी ऐसे डाल दे। तो ये देखिए बरबट्टी की जो भी प्लांट लगा है उसमें भी मैं साइड साइड से ही पानी दे रही हूँ और इन दोनों को अलग रख दूँगी, अभी डायरेक्ट धूप में नहीं रखूँगी या फिर कपड़े से ढक दूँगी।
और ये देखिए कुछ सीड्स जो बच गए थे मेरे, तो उसको भी मैंने कुछ डायरेक्ट लगा दिया है। तो डायरेक्ट लगाने के लिए भी मैंने देखिए इसको भी 24 घंटे फुला के फिर 12 घंटे इसको अंकुरित होने के लिए छोड़ दिया था। और इस ये लंबा वाला ग्रो बैग है, यानी चौबीस अठारह बाई अठारह के हैं, अठारह बाई बारह के हैं। तो ये डायरेक्ट इसमें मैं चार सीड्स लगाऊंगी और जब ये निकल आएगा तो इसमें दो ही रखूँगी। वैसे जब भी सीडलिंग करें दोस्तों तो एक सीडलिंग ना करें, तीन चार सीडलिंग एक ही ग्रो बैग में लगा दे, ताकि जब भी निकले तो तीन चार, ज़रूरी नहीं है कि तीन जितने लगाए हैं उतने ही निकल जाए, तो इसलिए तीन चार लगाए। तो इसमें मैं चार चार लगा दी हूँ और निकलेगा तो दो ही मैं इसमें छोड़ूंगी। इस तरह से दोस्तों हम ये सीडलिंग किए हुए प्लांट्स को लगा दिया है बहुत आसानी से। और ये जब इस तरह से फल जब निकलते हैं दोस्तों, देखिए ये मेरे टमाटर का प्लांट है, कितना लदा हुआ है अभी इस अप्रैल मंथ में भी। और टमाटर की हार्वेस्टिंग तो मैं हमेशा ही करती रहती हूँ। तो इस तरह से मैं अपने पौधों की Reppoting की हूँ। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा बेल आइकन घंटी के साथ, और एक कमेंट जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय दोस्तों, टेक केयर, हैप्पी गार्डनिंग।